तो दोस्तों स्वीडियों बात करने वाले Reliance Industries के बारे में और हम यहाँ पर करेंगे Reliance Industries का Weekly Analysis कि अपने एक्स्ट वीक के लिए कौन से मुडल लेवल्स है जो हमें Reliance Industries के लिए ध्यान में रखने हैं उसके accordingly क्या possible levels और हमें यहाँ पर जो है वो स्टॉक के लिए प्राइज एक्षन देखने को मिलेगा अब देखो दोस्तों ओवरल यहाँ पर Reliance तो हमें लास्ट कुछ दिनों से या फिर अगर मैं कहूं तो लास्ट ओवरल यह पूरे के पूरे ऑक्टोबर मन्त में थोड़ा सा कई ना कई य अंदर गिरावट की सिनारियो जादा बन जाते हैं ठीक है जादा impactful selling market के अंदर हमें आती भी देखने को मिलेगी बट ओवरल क्योंकि Reliance यहाँ पर जो है वो 1300 से लेकर 1320 के मेजर सपोर्ट पे है यह सपोर्ट इतना easily break भी नहीं होगा अगर 1360 के उपर निकल गया तो इसके इन दे शॉर्ट कवरिंग स्टार्ट हो जाएगी और देखते हैं 1480 से लेकर 1450 और उसके बाद क्या पता हमें 1580-1680 तक के भी लेवल्स देखने को मिले